Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Dr.Pratibha, आपके फिजियोथेरेपिस्ट। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे elbow pain, यानी जिसको आप कोहनी भी बोलते हैं, कोहनी के pain के बारे में। तो पहले आ, मैं थोड़ा थोड़ा मोटे मोटी जानकारी दे देती हूँ। आपने elbow pain में अक्सर सुना होगा कि आपको tennis elbow हो गया है या golfer's elbow हो गया है। उसका मतलब क्या होता है? Tennis elbow का मतलब होता है यानी जो एक्सटेंसर्स, पहले थोड़ा सा उसके बारे में बता देती हूँ होता क्या। जो हमारा आर्म का हिस्सा होता है, यानी जो आपके shoulder, कंधों वाला जो ये वाली हड्डी जो होती है, हड्डी का एंड जो एंड पार्ट होता है, यानी ये एंड पार्ट जो अंदर की तरफ वाला हिस्सा होता है उसको हम मीडियल बोलते हैं, जो बाहर की तरफ वाला हिस्सा होता है हम उसको लैटरल बोलते हैं। तो जो एंड पार्ट जो होता है उसको हम कॉन्डाइल बोलते हैं, ठीक है। तो या जो कॉन्डाइल हिस्सा होता है ना, मीडियल और लैटरल, तो यहाँ पे जो हमारे आर्म्स की मसल्स होती हैं वो जाकर के अटैच होती हैं, यानी जो इधर अंदर की जो मसल्स होती हैं ज़्यादातर आकर के अटैच यहाँ मीडियल साइड पे होती हैं, और जो हमारी बाहर साइड की जो मसल्स होती हैं जिसको हम एक्सटेंसर्स बोलते हैं, यानी जो हाथों को ये वाला मूवमेंट करने वाली जो मसल्स होती हैं वो जा कर के हमारे लैटरल एपिकॉन्डाइल पे जाके अटैच होती हैं। अब लैटरल एपिकॉन्डाइल पे अटैच होती हैं तो इसका tennis elbow से क्या मतलब है? Tennis elbow को अगर आप एनाटॉमिकल या आप इसको अगर मेडिकल टर्म में अगर बोलेंगे तो उसको हम लैटरल एपिकॉन्डिलाइटिस बोलते हैं। या मीन्स लैटरल एपिकॉन्डाइल तो एक नॉर्मल वर्ड हो गया जो इस एरिया को बोलते हैं। आइटिस जब जुड़ जाता है इसका मतलब होता है कि इन्फ्लामेशन यानी स्वेलिंग या सूजन। तो यहाँ पे जब भी किसी भी वजह से इन्फ्लामेशन हो जाता है या स्वेलिंग होती है जहाँ पे अटैच हो रही है या आपके एक्सटेंसर्स के मसल, तो वह इन्फ्लामेशन होता है तो उसको हम आइटिस बोलते हैं। तो तब ये वर्ड बनता है लैटरल एपिकॉन्डिलाइटिस। तो इस वीडियो में मैं बहुत ही सिंपल सी exercises लेकर के आई हूँ जो कि आप जिनको करने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगी और आप इजीली अपने घर पे बैठे-बैठे कर सकते हैं। बस आपको ये जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और आप, मैंने अक्सर देखा है कि अगर किसी को wrist में pain है तो वो सिर्फ wrist के को ही फोकस करते हैं, या किसी को elbow में pain है तो वो सिर्फ elbow को ही फोकस करते हैं। ये हमेशा ध्यान रखना है आपको, किसी भी जॉइंट में अगर pain होता है तो उसके अप एंड डाउन ये दोनों जॉइंट्स को आपको मोबिलाइज करना है, यह बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम देखें हमारी जो पूरी बॉडी होती है वो एक सिंक में वर्क करती है, मीन्स वो एक दूसरे से कनेक्टेड होती है, चाहे वो मसल्स के थ्रू हो या लिगामेंट्स के थ्रू हो या बोन टू बोन हो। ये ध्यान रखना है, अगर एक जॉइंट कहीं भी इफेक्ट होता है तो दूसरा जॉइंट भी उसके नीचे वाला इफेक्ट होता है। कम हो ज़्यादा हो ये डिपेंड करता है कि कितनी ज़्यादा सीवियरिटी है। तो इसीलिए मैं कहूँगी अगर आपको elbow को, को अगर स्ट्रेंथन करना है या मोबिलाइज करना है या जो भी आपको exercise करनी है, ध्यान रखना है उसके अप एक जॉइंट अप और एक जॉइंट डाउन, दोनों को मोबिलाइज करिएगा। मीन्स अगर आपको elbow की एक्सरसाइज करनी है तो आपको wrist की भी एक्सरसाइज करनी होंगी एंड आपको shoulder की भी एक्सरसाइज करनी होगी और shoulder के साथ साथ आपको अपर बैक की भी एक्सरसाइजेस करनी होंगी। तो वो सारी एक्सरसाइज मैं ऑलरेडी पुरानी वीडियोस में बता चुकी हूँ। मीन्स अपर बैक के लिए यानी पीठ के लिए मैंने ऑलरेडी एक अलग वीडियो है, हैंड की एक्सरसाइजेस के लिए अलग वीडियो है एंड shoulder के एक्सरसाइजेस के लिए अलग वीडियो है, तो आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप मेरे सारे वीडियोस को अच्छे तरीके से देख सकें और उन्हें समझ पाएँ। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सारी एक्सरसाइजेस समझाऊंगी स्टेप बाय स्टेप, तो आपको बहुत इजीली आप कर पाएंगे। बस ये थोड़ा सा ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि किसी भी एक्सरसाइज में अगर आपको लगता है कि pain बढ़ रहा है, that means वो एक्सरसाइज अभी सही टाइम नहीं है एक्सरसाइज करने का, आ, आपकी बॉडी के लिए वो एकदम एग्जैक्ट टाइम नहीं है करने का, तो कुछ दिन रुक जाएंगे। या अगर आप करते हैं तो एक दो दिन अपनी बॉडी को थोड़ा सा ऑब्जर्व करेंगे कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, pain बढ़ तो नहीं रहा है, pain बढ़ तो नहीं रहा है। अगर pain बढ़ रहा है तो that means you have to stop. अगर pain नहीं बढ़ रहा है तो you can continue with that. तो चलिए शुरू करते हैं। ना the first exercise is kind of warm up exercise. तो उसमें आपको क्या करना है, आपको नॉर्मल मूवमेंट करना है, फ्लेक्शन एंड एक्सटेंशन। आप चाहो तो wrist के साथ कर सकते हैं या नॉर्मल मूवमेंट, अप डाउन, अपने wrist का ये सर्कुलर मोशन, elbow का मूवमेंट, जितना आप इजीली आप कर पाओ सिर्फ उतना ही। It's kind of warm up exercise. तो up and down five to ten times and then relax, and then in circular motion five to ten times and then relax, then anti clockwise. तो इस तरीके से आपको वार्म अप करना है। ये ध्यान रखना है उतना ही मूवमेंट करना है जितना आपकी बॉडी अलाउ कर रही है, और ये pain फ्री होना चाहिए। Now the next mobilization is आपको हाथ को इस तरीके से रखना है, यानी ओपन रखना है, पाम इस तरह से रखना है और आप इस तरह से आपको elbow को इस तरीके से बेंड करना है जैसे कि आप जो अपने कमर का हिस्सा है उसको ऐसे यूं टच करने की कोशिश कर रहे हैं, लाइक दिस, ठीक है। तो आपको हाथ ऐसे रखना है और elbow को बेंड करते हुए यहाँ तक ऐसे लेके आना है एंड आप अपनी बॉडी सीधी रखेंगे और पूरा इस तरह से elbow को लेके आएंगे एंड then यहाँ पर रोटेट कर लेंगे। तो ये बेसिकली एक तरीके से आपको जो elbow का जो मूवमेंट है, इसको मोबिलाइजेशन है, वो सेल्फ मोबिलाइजेशन है। तो ये आपने यहाँ पे गए, यहाँ पे रखा and then move like this. तो हो सकता है आपको थोड़ी कड़क कड़क की भी आवाज़ आए, दैट्स नॉर्मल, टोटली नॉर्मल, उसमें आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आपको तीन से पाँच बार ही करना है, इसके इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। It's a simple mobilization technique.
Now will start with the simple stretch, step by step. अगर आपको बहुत ज़्यादा pain है तो आपको elbow को इस तरह से स्ट्रेट रखना है, ठीक है, इस तरीके से स्ट्रेट रखना है। अब आपको क्या करना है, हैंड को स्ट्रेट रखना है, यानी पाम खुले हुए रहेंगे और आपको सिर्फ उतना ही मूवमेंट जाना है जितना आप कंफर्टेबल हैं। इस तरीके से आप देखिए, सिर्फ उतना ही मूवमेंट जितना आप कंफर्टेबल है। जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको स्ट्रेच फील होगा अगर आपको बहुत ज़्यादा pain है तो। जैसे जैसे आप कम, अगर ये आपको बहुत ईजी लगने लगे, स्टार्ट करेंगे लाइक आप नीचे जा रहे हो तो होल्ड इट फॉर थ्री और five second hold and then up. So इस तरीके से आप मूवमेंट फाइव टाइम्स करेंगे। जब आप इसमें कंफर्टेबल हो जाते हैं, इसमें आपको कोई भी स्ट्रेच इतना स्ट्रेच नहीं फील हो रहा, ना ही कोई pain फील हो रहा है, तो फिर आपको हैंड का, दूसरे हाथ का यूज़ करना है। हाथ को इस तरीके से रखेंगे एंड थोड़ा सा और पुश करेंगे। जब आप और पुश करेंगे तो यहाँ पे और भी ज़्यादा स्ट्रेच फील होगा। Hold it for five second and then relax. So इस तरीके से आपको फाइव रिपीटेशन करना है एक सेट में, और पूरे दिन में कोशिश करेंगे दो से तीन सेट करने की। जब आप इसमें भी कंफर्टेबल हो जाते हैं देन मेक अ फिस्ट, आपने फिस्ट बनाया या आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। फिर आपको जब आप नीचे लेके जाएंगे तो कोशिश करेंगे फिस्ट को थोड़ा और ऐसे पुश करने की। आप जितना पुश करेंगे आपको उतना ही ज़्यादा स्ट्रेच फील होगा। Hold it for five second and then relax. So इस तरीके से आपको फाइव फाइव रिपीटेशन करने हैं एक सेट में, और पूरे दिन में कोशिश करेंगे दो से तीन सेट करने की। बहुत लोगों की क्वेरीज होती हैं, जो ब्रेस आता है elbow ब्रेस, अक्सर tennis elbow में लोग प्रेफर करते हैं, तो उसको कैसे वियर किया जाए। तो मैं, मेरे पास ब्रेस तो नहीं है बट मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको उसको पहनना कैसे है। तो जब ब्रेस होता है वो बेल्ट लाइक ऐसा चौड़ा सा स्ट्रक्चर होगा, तो जो कुशन वाला पार्ट है तो क्या करते हैं लोग, इसको elbow पे आप इसको ऐसे लगा लेते हैं, जबकि आपको elbow पे नहीं लगाना, यानी जो जहाँ पे भी आपको pain है ये वाला पोर्शन, उससे एक इंच नीचे से थोड़ा सा नीचे आएंगे, यानी ये वाली जो मसल्स होती है हमें यहाँ पे बैंड लगाना होता है। यहाँ पे बैंड लगाते हैं ताकि जो मसल्स हैं, यानी जो बेसिकली जो प्रेशर है आपके मसल्स का, वो डायरेक्टली जहाँ पे इन्फ्लेमेशन है, जहाँ पे सूजन है, यानी जो एपिकॉन्डाइल है, वहाँ पे प्रेशर वहाँ तक जा ही ना पाए। तो क्या होता है ना, जो ब्रेस होती है वो इस तरीके से रखता है और यहाँ पे एक प्रेशर की तरह रखता, बना, प्रेशर बना के रखता है ताकि जो फोर्स होता है वहाँ पे ना जाए। बस ये ध्यान रखना, आपको इतना टाइट नहीं कर लेना है कि आपके ब्लड सर्कुलेशन को वो हैम्पर्ड करे, बस उतना ही प्रेशर लगाना है ताकि आपको सिर्फ वहाँ तक प्रेशर ना फील हो, दैट्स इट, और कुछ नहीं। बाकी आप अपना नॉर्मल मूवमेंट कर सकते हैं, इतना ही इतना ही टाइट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। तो ये ध्यान रखना है, उस पॉइंट पे नहीं, उससे थोड़ा सा नीचे आएंगे, यानी बेसिकली ये वाला एरिया यहाँ पे बेल्ट लगाते हैं, ठीक है।
अब आते हैं एक्सटेंशन मसल की स्ट्रेंथनिंग के लिए। तो आपके घर में जो भी वेट हो, चाहे वो फाइव ग्राम्स हो या आप वन के जी का हो, डिपेंड करता है कि आप कितना कंफर्टेबल हैं, कितना ज़्यादा आप वेट कैरी कर सकते हैं हैंड पे। तो बट स्टार्ट करेंगे लोवेस्ट वेट पे, यानी जो आपके घर में सबसे कम वेट का जो भी चीज़ हो आप उनको ले सकते हैं। चाहे तो आप बॉटल ले सकते हैं या कोई भी ऐसी सर्कुलर चीज़ या रॉड टाइप स्ट्रक्चर हो इसका वो ले सकते हैं, पर उसमें थोड़ा सा वेट होना चाहिए। तो आप चेयर पर ही आपको इस तरह से बैठ के करना है। मैं बट कोशिश करेंगे जो है ये हैंड रेस्ट चेयर हो आप वो यूज़ करो, या कोई भी आप टेबल यूज़ कर सकते हैं जिस पे आप हैंड को पूरी तरीके से तरह से रेस्ट कर सकें यहाँ पे। और मैंने एक अपना स्टैचू लिया है, वो ये थोड़ा सा वेटेड है इसलिए मैंने इसको लिया है ताकि मैं आपको ईजिली समझा सकूँ। यहाँ पे बस ये ध्यान रखना है, wrist से लेकर के elbow तक का पोर्शन या आपका पूरा जो रेस्टेड होना चाहिए, यानी जो हैंड रेस्ट है उस पर होना चाहिए या, या जो आप टेबल यूज़ कर रहे हैं उस पर होना चाहिए, तो पूरा रेस्टेड होना चाहिए। सिर्फ wrist से, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये wrist से ये पोर्शन ही मेरा सिर्फ बाहर की तरफ है, बाकी ये पूरा रेस्टेड है। तो अब आपको क्या करना है, पहले तो ये एकदम स्ट्रेट रहेगा। अब आपको कोशिश करनी है धीरे धीरे ऊपर उठाने की, जैसे जैसे आप कंफर्टेबल है, लाइक अगर आप जित, जितनी देर भी होल्ड कर सकते हैं, लाइक अगर थ्री और फाइव सेकेंड होल्ड कर सकते हैं, let it be, hold it for three और five second and then relax. So जब आप नीचे जा रहे हैं तो भी आपकी एक्सटेंशन मसल वर्क कर रही है, बस थोड़ा सा वेट डिफरेंस है, डिफरेंट है। बस आप लेके जाएंगे, hold it for a while like two three और five second and then relax. बस ये कोशिश करेंगे, ये ध्यान रखना है हमें सिर्फ और सिर्फ elbow का यूज़ करना है, यानी elbow का मीन्स आपके ये जो ऊपर की मसल है हमें सिर्फ और सिर्फ उसको यूज़ करना है। और आप चाहो तो अपना ये फिंगर्स भी वहाँ पे रख सकते हैं, आप इजीली फील कर सकते हैं अपनी मसल्स को। आप जब इस तरह से मूव करेंगे तो आप अपनी मसल्स को फील कर पाएंगे कि एग्जैक्टली आप मसल कौन सी मसल्स यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपको करना है five to ten repetition in one set and two to three sets in a whole day. अक्सर इसमें क्या होता है कि जब भी ये आप कोई निचोड़ने, कपड़े निचोड़ने वाला काम या लॉक खोलने वाला काम या की आप यूज़ करने वाला काम जो भी होता है, यानी लॉक खोलने वाला, तो उसमें क्या होता है pain आपका बढ़ जाता है। तो उस, उस पोर्शन को भी स्ट्रेंथनिंग, स्ट्रेंथन करने के लिए आपको क्या करना होगा, सेम वैसे ही वेट लेना है, सेम वही पोजीशन होगी, मीन्स पूरा elbow जो होगा wrist तक आपका रेस्टेड होना चाहिए। अब आपको कोई भी ऐसे वेट लेना है and try to move in the same way, means आपको हाथ को ऐसे सीधा करने की कोशिश करनी है एंड then इस तरीके से करना है। तो अब आपको ये चीज़ वेट के साथ करनी है, ठीक है, डाउन एंड then बस ये ध्यान रखना है आप ना shoulder का यूज़ ज़्यादा नहीं करोगे, shoulder रेस्टेड रहेगा, सिर्फ ये मूवमेंट करना है। और इस एक्सरसाइज को आप बैंड के साथ भी कर सकते हैं, मैं वो भी आपको करके अभी बता देती हूँ कि कैसे करना है।
रिपीटेशन इसमें वही सेम रहेंगी। स्टार्ट करेंगे फाइव रिपीटेशन से, जैसे जैसे आप कंफर्टेबल होने लगते हैं you can go till ten repetition. बस ये ध्यान रखना, आप जब भी जैसे जैसे आप मूव कर रहे हैं hold it for a while like two three और फाइव सेकेंड। जैसे जैसे आप कंफर्टेबल होते हो, आप जैसे जैसे आप कंफर्टेबल होने लगते हो तो आप अपने होल्डिंग टाइम भी इंक्रीज कर सकते हो रिपीटेशन के साथ साथ। आपको बैंड के साथ कैसे करना है वो भी आपको इस तरीके से एक लूप लाइक बैंड होगा, मैं आपको भी दिखा दूंगी। पहले मैं आपको एक्सरसाइज करके दिखा देती हूँ। अगेन मैंने बताया सेम वही पोजीशन होगी, हैंड रेस्टेड रहेगा आपका रेस्ट तक। अब आपको इस तरह से आपको बैंड आप एक जो एक एंड है वो मेरा पैर के नीचे है और एक एंड है वो मेरे हाथ पे है। अब मैं हाथ को मीन्स ये जो ये पोर्शन है wrist को मैं अप करने की कोशिश कर रही हूँ। बस ये ध्यान रखेंगे ये हाथ नहीं उठना चाहिए, है हाथ जो है वो पूरा रेस्टेड रहेगा। सिर्फ आप इसको अप करेंगे तो अगेन सेम फीलिंग होगी जो आप वेट के साथ कर रहे थे और बैंड के साथ कर रहे तो भी आपको सेम फीलिंग होगी, मीन्स आपकी वही मसल्स यूज़ होंगी। तो आप करेंगे, होल्ड करेंगे टू और three second and then relax. अगर आपके पास वेट नहीं है तो आप बैंड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ठीक उसी तरीके से जैसे मैंने बताया एक्सटेंशन मैंने ये किया है। अब आपको ये रो, रोटेशन वाला मूवमेंट यानी सुपिनेशन और प्रोनेशन वाला मूवमेंट जो करना है वो कैसे करना है, जैसे कि ये लूप है। अब आपको क्या करना है, आपको ये ऐसे इस तरह से टाई कर लेना है। अब आपको ये हाथ को ऐसे सीधे रखना है और दूसरे हैंड को आप इस तरीके से रख सकते हैं। डिपेंड करता है, अब बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस नहीं रखना, उतना ही रखना जितना आप कंफर्टेबल हैं। अब आपको आपको इस तरीके से यानी सीधा करने की कोशिश करनी है and then in out then in, उतना ही करना जितना आप कंफर्टेबल हैं। Repetition would be same as earlier. शुरुआत में हो सकता है कि आपको थोड़ा सा पेन हो, that's a normal reaction of the muscles, ये नॉर्मल सोरनेस होगी, वो एक दो दिन में अपने आप सबसाइड हो जाती है। वैसे भी अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो थोड़ा सा अगर हॉट पैक या कोल्ड पैक का यूज़ करेंगे तो that help to subside your pain. अब हम आते हैं सॉफ्ट टिश्यू मसाज पे। सॉफ्ट टिश्यू मसाज सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट होता है और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी होता है। तो आपको क्या करना है, सिंपल दो फिंगर्स का यूज़ करना है। elbow का पार्ट यानी यहाँ पे जहाँ पे आपको एग्जैक्टली सबसे ज़्यादा पेन होता है, आपको हल्का सा ऐसे डिप डिप करना है, यानी हल्का सा प्रेशर लेंगे and now it's it's like आप ना पूरे जो मसल्स हैं उसको मूव करना चाह रहे हैं इस तरीके से, एक तरीके से। ये रबिंग वाला मूवमेंट नहीं होना चाहिए, आप उसको कोशिश करेंगे इस तरीके से मूव करने की, ऐसा लगेगा मसल्स मूव हो रही हैं, आपको ऐसी फीलिंग आएगी। ऐसे करना है, थोड़ा सा प्रेशर के साथ करेंगे और या तो सर्कुलर मोशन में करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज और इस तरीके से, means it's kind of perpendicular movement. जैसे ये मसल है, अब उसके ऐसे परपेंडिकुलर आप ये मूवमेंट कर रहे हैं। तो इस तरह से ज़्यादा देर नहीं करेंगे, टू और थ्री मिनट्स करना है एंड देन रिलैक्स। बहुत ज़्यादा करने से मसल इरिटेट हो जाती है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब आपको सेल्फ मोबिलाइजेशन कैसे करना है वो भी मैं बताती हूँ, ये भी मसाज का ही एक पार्ट है। आपको क्या करना है, हैंड को इस तरह से रेस्टेड रखना है। अगेन ये जो हैंड रेस्ट है, अब आपको है हाथ को यानी इस तरीके से हाथ को यहाँ रखना है एंड देन यानी ये पोर्शन इस तरीके से आपको पूरा मूव कर, यानी जो हाथ है, ये जो आपका पोर्शन है, आपको जो हाथ होगा इसके एकदम मिड में आना चाहिए इस तरीके से, ठीक है। अब आपको कोशिश करेंगे ये मूवमेंट करने की। आपको थोड़ा सा हल्का सा पेन भी हो सकता है, बस ये ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा पेन बढ़ना नहीं चाहिए, थोड़ा बहुत होता है तो इट्स फाइन। तो इस तरह से करके आपको उतने अच्छे मोबिलाइजेशन नहीं फील होगी, तो ये ध्यान रखना है एक एंड जो होगा वो रेस्टेड रहेगा, यानी इस तरीके से आपको रेस्ट रखना है and then try to move mobilize like this. Try it for three और four times and then relax. एक और डीप मसाज टेक्निक है जो कि मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो आप घर पे बैठे बैठे कर सकते हैं। आपको पेन लेना है और जहाँ पे आपको पेन है यानी elbow के ये जो जॉइंट है उसके नीचे आपको शुरू करना है, यहाँ पे रखना है एंड पेन से आपको थोड़ा सा प्रेशर देना, ये ध्यान रखना है। प्रेशर देने के बाद सिर्फ आपको इस तरह से मूवमेंट करना है। शुरू में थोड़ा सा पेन हो सकता है, जहाँ पे आपको पेन होता है वहाँ पे आप थोड़ी देर होल्ड करके रखेंगे, लाइक टेन और ट्वेंटी सेकेंड। धीरे धीरे जो आपका पेन है वो आपको सबसाइड होने लगेगा। बस ये ध्यान रखना है पेन आपका बढ़ना नहीं चाहिए और ना ही आपका प्रेशर बढ़ेगा। प्रेशर सेम होना चाहिए स्टार्टिंग से एंड तक। और फिर दोबारा उसी पॉइंट पे आप नहीं करेंगे, अदरवाइज मसल बहुत ज़्यादा सोर हो जाएगी और हो सकता है आपका पेन बढ़ जाए। तो उस पॉइंट को छोड़ करके थोड़ा सा आगे की तरफ आएंगे and do the same thing. अगर आपको आपसे ये मूवमेंट नहीं हो रहा है, आप इस तरह से नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको सिर्फ ऐसे प्रेशर लगाना है। होल्ड इट फॉर ट्वेंटी और थर्टी सेकेंड। जब आपको लगे कि इसमें पेन बहुत कम हो गया है, फिर आपको हैंड का मूवमेंट करना है up and down like this, ये मूवमेंट करना है। लेकिन प्रेशर हमारा सेम रहेगा, हम वही उसी जगह प्रेशर कर रहे हैं और हाथ को ऐसे मूव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बेसिकली आप जो वहाँ पे जो भी ट्रिगर पॉइंट्स है उनको रिलीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं विद मोबिलाइजेशन, ठीक है। टू इस तरह से टू टू थ्री टाइम्स करेंगे, अपने आप आपको फील होने लगेगा कि पेन बहुत ज़्यादा कम हो गया है। फिर अपना पॉइंट आप चेंज कर देंगे। तो एक बार में सिर्फ एक ही बार करना है और कोशिश करेंगे दो दिन में इसको एक बार करें, क्योंकि क्या होता है मसल बहुत ज़्यादा सोर हो जाती है, क्योंकि रिलीज़ हो रही है, आप एक्सरसाइजेस भी कर रहे हैं फिर आप उसको रिलीज़ भी कर रहे हैं, तो मसल बहुत ज़्यादा फटीग हो जाएगी। तो हमेशा मोबिलाइजेशन में यानी रिलीज़ में कोशिश करेंगे एटलीस्ट 24 आवर्स का गैप होना चाहिए। तो अगर आपने आज किया है तो कल का एक गैप लेकर के आप परसों ये चीज़ करिएगा। इस चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको सारी एक्सरसाइजेज अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको समझ में आई हो तो लाइक करिए और जिसको भी ज़रूरत है उनसे शेयर करिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और आप, आप अगर चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, जो भी आपकी क्वेरीज हो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी उन सारे जो भी आपके क्वेरीज हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care, keep moving and keep smiling.